हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। आपका स्वागत है हमारे YouTube channel dear Shan health care में। तो दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं जैसे कि आपको सर्दी, जुकाम, बुखार, बंद नाक, बार बार छींक आती है और सर में दर्द रहता है, तो दोस्तों इसके लिए हम आपको ऐसी दवा के बारे में बताने वाले हैं जिनका यूज अगर आप करते हैं तो हंड्रेड परसेंट दोस्तों आपको बहुत जल्द से जल्द आराम मिल जाएगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखना है और स्किप नहीं करना है, हर एक पॉइंट को अच्छी तरह से समझना है, तब आप इसका यूज करते हैं तो आप बहुत जल्द से जल्द ठीक हो जाएंगे। तो दोस्तों हम आपको सबसे पहले दवाओं के बारे में बताएंगे कि हमें कौन-कौन सी दवा को लेना है और उसके बाद इसको खाना कैसे है उसके बारे में बताएंगे। तो दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और हम आपको बताते हैं सबसे पहले कि हम कौन-कौन सी दवा लेंगे। तो चलिए दोस्तों हम जान लेते हैं कि हमें कौन-कौन सी दवा लेना है, ठीक। तो ये देखिए सिफेक्जिम एंड ओफ्लक्सासिन टैबलेट, ठीक, आपको इस दवा को ले लेना है, ठीक। और दूसरी दवा ये सिटजिन, ठीक, सिटजिन टैबलेट ले लेना है, ठीक। ये आपको बाय नेम से ही लेना है, ठीक। सिटजिन टैबलेट ले लेना है, ठीक। और ये कॉम्बिफ्लाम, ठीक, कॉम्बिफ्लाम टैबलेट ले लेना है। और ये क्या बोलते हैं बेनोसाइड फोर्ट, ठीक, आपको बेनोसाइड फोर्ट टैबलेट ले लेना है, ठीक। तो दोस्तों आपको इतनी टैबलेट ले लेना है, ठीक, चार दवाओं को ले लेना है। तो इनमें से दोस्तों आपको चार खुराक दवा को ले लेना है, ठीक। ये कहीं भी मेडिकल स्टोर पर अवेलेबल है, आपको आसानी से मिल जाएगा, ठीक। और लेने के बाद दोस्तों आपको सबसे पहले एक खुराक खा लेना है, ठीक। और दूसरी खुराक आपको छः घंटे बाद खानी है, ठीक। तो इसी तरह करके आपको छः घंटे बाद, छः छः घंटे बाद आपको सभी दवाओं को खा लेना है, ठीक। और ध्यान देना दोस्तों, आप जब दवा खा रहे होते हैं तो वो पानी गर्म होना चाहिए, ठीक। तो इससे फ़ायदा क्या होगा कि आपके जो जो गले में बलगम जम जाता है और खांसी आने लगती है तो ये नहीं आएगा, ठीक। तो इसलिए दोस्तों पानी को गर्म करके रख लेना है और जब भी दवा खाना है और जब भी आपको पानी पीना है तो आपको वही गर्म पानी को ही पीना है, ठीक।
आपको सादे पानी का यूज बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक। और दवा खाने के बाद और खाना खाने के बाद दोस्तों आपको गर्म पानी कर लेना है एक गिलास, और उसमें थोड़ा सा नमक मिला लेना है और उसी पानी से आपको गरारा करना है, ठीक। तो इससे दोस्तों ये फ़ायदा होगा कि आपको खांसी की शिकायत नहीं होगी, ठीक। तो दोस्तों हमने जैसे जैसे बताया है, अगर आप उसी तरह इन दवाओं का यूज करेंगे तो आपको बहुत जल्द से जल्द आराम मिल जाएगा, ठीक। तो दोस्तों दवाओं को अच्छी तरह से समझ लेना है और हर एक पॉइंट को अच्छी तरह से समझ लेना है, उसके बाद आपको इस दवा का यूज करना है, ठीक। और वीडियो दोस्तों कैसे लगी हमें कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना ना भूलिएगा। और मैं इस पर health se related वीडियो डालता हूं, तो दोस्तों अगर आपको health se related जानकारी चाहिए तो आप hamare channel ko SUBSCRIBE ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा। और इसके बारे में दोस्तों आपको और अच्छी तरह से जानकारी चाहिए तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम आपको इसके बारे में और अच्छी तरह से समझाएंगे, ठीक। तो चलिए दोस्तों अब आपसे हम मिलते हैं अगली health related वीडियो में, ठीक।